तो इस वीडियो में हम बात करने वाले एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने हमसे कमेंट करके पूछा हुआ है कि उनका bank of baroda में सैलरी अकाउंट है और उनको bank of baroda से 15 लाख रुपए का home loan लेना है, तो वो यहाँ से क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन मिलेगा उनको, कितनी जो है महीने की किस्त बनेगी उनकी, मंथली सैलरी उनकी कितनी होनी चाहिए, कितना loan amount यहाँ पे मिलता है, क्या फीचर्स बेनिफिट मिलेंगे, इन सब के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देने वाले इस वीडियो में। तो चलिए आज शुरू करते हैं। जैसे आप देख सकते हो bank of baroda में काफी सारी home loan की स्कीमें चलती हैं, जिसमें अगर आपको कोई न्यू घर परचेज करना है, कोई फ्लैट परचेज करना है, कोई प्लॉट परचेज करना है, या आपका कोई एग्जिस्टिंग घर है उसमें आपको कंस्ट्रक्शन कराना है, रिपेयर रिनोवेशन का काम कराना है, उसके लिए आप लोन ले सकते हो। हर कैटेगरी के इंडिविजुअल के लिए भी यहाँ पे लोन प्रोवाइड किया जाता है, चाहे वो सैलरीड हो, चाहे वो सेल्फ एम्प्लॉयड हो, चाहे वो एनआरआई हो, चाहे वो पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन हो, वो सब लोग जो है एलिजिबल होंगे। यहाँ पे देखिए स्कीमें कौन कौन सी चलती है, तो बड़ौदा home loan कॉर्पोरेट्स या नॉन इंडिविजुअल स्कीम चलती है, बड़ौदा home loan स्कीम है, Baroda max saving home loan है, इसके अलावा यहाँ पे home loan take over scheme है, होम इंप्रूवमेंट लोन है, प्री अप्रूव्ड home loan भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। अब प्री अप्रूव्ड जो है इनके एग्जिस्टिंग कस्टमर्स के लिए जो है प्रोवाइड किया जाता है। अगर आपका सैलरी अकाउंट है तो हो सकता है आपको भी यहाँ पे pre approved home loan provide किया जाए, जिसमें मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर यहाँ पे जो है लोन आपको ऑफर करा जाता है। यहाँ पे टॉप अप लोन भी है, अगर आप यहाँ से home loan लेते हो, आपका यहाँ पे home loan चल रहा है, आपको और जो है loan amount की जरूरत होगी तो आप बड़ौदा टॉप अप लोन से भी यहाँ पे लोन ले सकते हो। होम सुविधा पर्सनल लोन चलता है यहाँ पे, तो ये स्कीमें चलती है। तो फिलहाल हम बात करने वाले हैं यहाँ पे बड़ौदा home loan की। अगर हम इसके बारे में इंफॉर्मेशन देखें तो इसमें जो रेट ऑफ इंटरेस्ट चलता है वो 8.40 से लगभग स्टार्टिंग होती है। तो देखिए अगर आप फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लेते हो और सैलरीड हो तो 8.40 से स्टार्टिंग है, 10.60% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है और नॉन सैलरीड के लिए भी सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका रहता है। इसके अलावा आप अगर आप फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन लेते हो तो सैलरीड के लिए 10.15 से स्टार्टिंग होती है, 11.50% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। वहीं नॉन सैलरीड के लिए 10.25 से स्टार्टिंग होगी, 11.60% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाएगा। अगर हम बात करें यहाँ पे बेनिफिट की तो लो इंटरेस्ट रेट है, जैसे कि बताया 8.40 मिनिमम जो रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे चल रहा हुआ है, लो प्रोसेसिंग चार्जेस है, हायर loan amount आप ले सकते हो, फ्री क्रेडिट कार्ड भी आपको मिल जाएगा, लॉन्गर टेन्योर के लिए आपको यहाँ पे लोन मिलता है, ईजी टॉपअप लोन भी आपको देखने को मिल जाता है। बात करें इसके फीचर्स की तो देखिए हर कस्टमर की नीड वाइज जो है यहाँ पे home loan बनाए गए हैं, home loan के प्रोडक्ट। इसके अलावा जो अप्रूव्ड home loan का अमाउंट होगा वो डिपेंड करेगा आपकी प्रॉपर्टी की लोकेशन किस जगह पे। अगर कोई अच्छी लोकेशन पे होगी तो आपको ज़्यादा loan amount आपका अप्रूव हो जाएगा। इसके अलावा जो एप्लीकेंट है, जो अप्लाई कर रहा है, उसकी इनकम पर भी जो है डिपेंड करता है। Low interest rate, low processing fees, कोई भी हिडन चार्जेस है, कोई भी प्री पेमेंट पेनाल्टी नहीं लगती है। 30 सालों के लिए आप यहाँ से लोन ले सकते हो मैक्सिमम। बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की तो कोई भी resident Indian, non resident Indian apply कर सकता है, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन हो गया या यहाँ पे ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडियन हो गया, वो यहाँ से अप्लाई कर सकता है। मिनिमम एज अप्लाई करने की देखिए 21 साल रहती है और को एप्लीकेंट ऐड कराते हो आप तो 18 साल उसकी रहती है मिनिमम एज। मैक्सिमम 70 ईयर के इस तक जो आप अपने लोन को चुका सकते हो, 30 सालों के लिए लोन ले सकते हो। अब loan amount देखिए यहाँ पे लोकेशन वाइज अलग अलग दिखाया गया है कि मैक्सिमम जैसे मुंबई में जो है आप यहाँ पे मैक्सिमम 20 करोड़ तक का loan amount ले सकते हो। आप यहाँ पे हैदराबाद, न्यू दिल्ली, बेंगलुरु में साढ़े सात करोड़ तक का मैक्सिमम home loan का अमाउंट ले सकते हो। अदर मेट्रो सिटीज में पांच करोड़ तक का लोन, अर्बन एरियाज में तीन करोड़ तक का लोन, सेमी अर्बन और रूरल एरियाज में एक करोड़ तक का लोन, चंडीगढ़, पंचकुला और मोहाली में मैक्सिमम पांच करोड़ तक का जो है आप home loan ले सकते हो। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं most important term and condition के बारे में। तो जैसे कि बताया टारगेट ग्रुप कौन से हैं, इंडियन रेजिडेंट हो गया और इनके जो है नॉन रेजिडेंट इंडियन हो गया। इसके अलावा आप सिंगली और ज्वाइंटली भी अप्लाई कर सकते हो, मतलब आप या तो इंडिविजुअली अप्लाई कर दो या ज्वाइंटली, मतलब आप है जैसे आप हो गए एक इंडिविजुअल, आपका मान लीजिए आपकी वाइफ भी हो सकती है, आपका ब्रदर भी हो सकता है, तो दोनों लोग मिलकर उन दोनों दोनों लोग कुछ ना कुछ कमाते होंगे। तो जैसे मान लीजिए आपकी एक पच्चीस हज़ार इनकम है, उनकी पच्चीस हज़ार, तो दोनों की इनकम मिला के पचास हज़ार वो जो है कैलकुलेट होगी और उसके हिसाब से फिर आपको जो है उतना loan अमाउंट प्रोवाइड किया जाएगा। अभी यहाँ पे जैसे कि बताया को एप्लीकेंट ऐड कराने में आपको जो है हायर आपकी जो loan अमाउंट की एलिजिबिलिटी होगी वो बढ़ जाएगी, मतलब आप ज्यादा loan अमाउंट ले सकते हो। अब जो को एप्लीकेंट है वो आपका कोई भी क्लोज रिलेटिव हो सकता है। आप क्लोज रिलेटिव्स की भी यहाँ पे लिस्ट दी हुई है, जैसे कि spouse, father, mother, son, son's wife, daughter, ये सब आप लिस्ट वगैरह यहाँ से देख सकते हो। मैक्सिमम loan अमाउंट भी आप बता दिया, रिपेमेंट आप मैक्सिमम तीस सालों के लिए यहाँ से लोन ले सकते हो। अब यहाँ पे रिपेमेंट कैपेसिटी कितनी रहती है कि मतलब आप अपनी मंथली सैलरी का कितना परसेंट जो है ईएमआई पे दे सकते हो। तो देखिए अगर आपकी मंथली सैलरी पच्चीस हज़ार से कम है तो आप अपनी मंथली सैलरी का फोर्टी परसेंट तक ईएमआई पे दे सकते हो। कि मान लीजिए आपकी पच्चीस हज़ार सैलरी है तो आप जो है दस हज़ार रुपए की जो है अपनी महीने की किस्त दे सकते हो उससे। इसके अलावा पच्चीस हज़ार से पचास हज़ार है तो मंथली सैलरी का सिक्सटी परसेंट, पचास हज़ार से एक लाख के बीच सैलरी है तो मंथली सैलरी का सिक्सटी फाइव परसेंट, एक लाख से दो लाख के बीच सैलरी है तो मंथली सैलरी का सेवेंटी परसेंट, और दो लाख के ऊपर अगर आपकी मंथली सैलरी है तो आपकी मंथली सैलरी का सेवेंटी फाइव परसेंट आप जो है ईएमआई के तौर पे दे सकते हो। अब लोन टू वैल्यू क्या चलता है, तो देखिए तीस लाख तक का लोन लेते हो तो आपकी प्रॉपर्टी वैल्यू का नाइन्टी परसेंट लोन आपको प्रोवाइड किया जाएगा, दस परसेंट का मार्जिन रखा जाता है। तीस लाख से पचहत्तर लाख के बीच का अगर आप loan अमाउंट लेते हो तो एलटीवी रेशियो एट्टी परसेंट चलता है, मतलब आपकी प्रॉपर्टी वैल्यू के अगेंस्ट बैंक जो है एट्टी परसेंट लोन प्रोवाइड करेगा, ट्वेंटी परसेंट का मार्जिन रहेगा। पचहत्तर लाख के ऊपर का लोन लेते हो तो एलटीवी रेशियो सेवेंटी फाइव परसेंट का चलता है। अब जब आप प्रॉपर्टी जो है मान लीजिए कोई ले लेते हो और उसको bank of baroda से आप home loan लेते हो तो जो बैंक होगा वो आपकी प्रॉपर्टी जो है, आपकी प्रॉपर्टी अभी आपके नाम पे नहीं होगी, वो अभी बैंक के नाम पे होगी। जब आप पूरा loan अमाउंट चुका दोगे बैंक को तब आपको जो है एक एनओसी दिया जाएगा, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, फिर जो प्रॉपर्टी होगी वो आपके नाम पे हो जाएगी। अभी जब आप शुरुआत में जब आप home loan लेते हो तो किसी बैंक से, तो वो जो प्रॉपर्टी होगी वो बैंक के नाम पे होगी। कि मान लीजिए इनकेस आप लोन नहीं चुका पाए तो बैंक जो है उस प्रॉपर्टी को जो है यहाँ पे बेच के जो है अपना loan अमाउंट जो होगा वो रिकवर कर सके। क्लोजर के यहाँ पे कोई भी चार्जेस आपसे नहीं लिए जाते। इसके अलावा लाइफ इंश्योरेंस कवर भी आपको देखने को मिल जाता है। तो अगर आप home loan लेते हो तो लाइफ इंश्योरेंस कवर भी आप ले सकते हो। इससे आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि मान लीजिए बीच में ही आपका मान लीजिए कोई ऐसे फाइनेंशियल जो है क्राइसिस आ गई कि आप लोन नहीं चुका पा रहे हो, तो ये जो लाइफ इंश्योरेंस कवर है वो आपके काफ़ी काम आ जाता है। तो अगर आप कोई भी जो है बड़े टेन्योर के लिए loan amount लेते हो, 10 साल, 15 साल, 20 साल के लिए, तो लाइफ इंश्योरेंस लेना जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, जिससे आपका जो home loan वगैरह है, मान लीजिए कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो आप जो है इंश्योरेंस वगैरह में जो है आपका कवर हो जाता है। तो ये देखिए कुछ most important term and condition है। अब हम देख लेते हैं डॉक्यूमेंटेशन आपके क्या-क्या लगते हैं। तो देखिए एक आईडी प्रूफ आपको देना पड़ेगा, एक एड्रेस प्रूफ देना पड़ेगा, एक एज प्रूफ भी आपको देना पड़ेगा। आप इनकम प्रूफ के तौर पे देखिए जो सैलरीड इंडिविजुअल होंगे उनको सैलरी स्लिप दे सकते हो 3 मंथ का, और इसके अलावा फॉर्म 16 भी दे सकते हो। अगर आपके पास जो है फॉर्म 16 नहीं तो आप आईटीआर भी दे सकते हो। इसके अलावा जो सेल्फ एम्प्लॉयड होंगे उनको इनकम टैक्स रिटर्न वगैरह दिखाना पड़ेगा। इसके अलावा बैलेंस शीट दिखा सकते हो, प्रॉफिट और लॉस अकाउंट स्टेटमेंट आपको ये दिखाना पड़ेगा। 6 मंथ का आपको बैंक अकाउंट स्टेटमेंट दिखाना पड़ेगा जिस भी अकाउंट में आपकी सैलरी आती होगी, और आपका अगर सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो करंट अकाउंट का स्टेटमेंट आपको दिखाना पड़ेगा। प्रोसेसिंग फीस जो होगी वो आपको चेक के थ्रू देनी पड़ेगी, और जो एप्लीकेशन फॉर्म होगा वो फिलअप करके देना पड़ेगा पासपोर्ट साइज फोटो के साथ, और जो भी एप्लीकेंट होंगे और को एप्लीकेंट होंगे जो आप ऐड कराओगे उसकी आपको डिटेल्स वगैरह यहाँ पे देनी पड़ती है। और प्रॉपर्टी रिलेटेड डॉक्यूमेंट अलग-अलग होंगे, जिस टाइप की भी आप प्रॉपर्टी खरीद रहे हो उसके डॉक्यूमेंट आपको अलग-अलग देने पड़ते हैं। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट रिक्वायर होते हैं। अब यहाँ पे हम देखने वाले हैं जो सब्सक्राइबर ने पूछा था कि उनको 15 लाख का home loan लेना है, अगर उनको 8.4 के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर ऑफर कर दिया जाता है, चूंकि उनका जो बैंक अकाउंट है वो bank of baroda में, bank of baroda में आपका अगर सैलरी अकाउंट है तो 8.40 के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर अगर आपको लोन ऑफर करा जाता है, 15 साल के लिए अगर आप लोन लेते हो, चौदह हजार छह सौ तिरासी की मेरी ईएमआई बनेगी। टोटल इंटरेस्ट आपको ग्यारह लाख बयालीस हजार रुपए का पे करना पड़ेगा। टोटल पेमेंट आपको छब्बीस लाख बयालीस हजार रुपए की करनी पड़ती है। तो इस तरीके से आप अपना ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट कैलकुलेट कर सकते हो इस ईएमआई कैलकुलेटर पर। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपको किसी भी बैंक के लोन्स के ऑफर जाने हो, चाहे वो home loan हो, personal loan, car loan, two wheeler loan, education loan, saving account, credit card, तो इसके ऑफर वगैरह करेंगे, rate of interest, features, benefit आप यहाँ से डिटेल में देख सकते हो। जैसे अगर हम बात करने वाले हैं bank of Baroda home loan की, तो देखिए इसका लिंक मिल जाएगा। इसके लिंक पे आप जैसे जाओगे इसके लेटेस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट देख सकते हो, इसकी फीचर्स वगैरह चेकआउट कर सकते हो, एलिजिबिलिटी डॉक्यूमेंट देख सकते हो, और कोई ऑफर अगर bank of baroda लॉन्च करती है तो उसका भी लिंक आप इस वेबसाइट पर डिटेल से चेकआउट कर सकते हो। तो इस वेबसाइट का भी जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिएगा। तो I hope video हमारा आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो कि आगे आप किस बैंक के home loan के बारे में हमसे इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।